नमस्कार, आप देख रहे हैं bdf news की क्राइम सीरीज खलनायक, जिसमें हम आपको सुनाते हैं अपराध जगत की खबरें। तो आज के इस खास वीडियो में एक बार फिर से हम आपको बताने जा रहे हैं उज्जैन शहर के मोस्ट वांटेड गैंगस्टर रहे DurlabhKashyap और केकेसी मंडली के बीच फिर से शुरू हुए एक नए विवाद के बारे में, क्योंकि काफी दिनों से इन दोनों ही गैंगों के बीच में सब कुछ शांत दिखाई दे रहा था, लेकिन ये शांति अब एक बार फिर से भंग होती दिखाई दे रही है और DurlabhKashyap गैंग के कुछ लोग एक बार फिर से अब बदले की बात करते दिखाई दे रहे हैं। कौन है वो DurlabhKashyap गैंग का बदमाश जो अब एक बार फिर से बदले की बात कर रहा है और कह रहा है कि वो DurlabhKashyap का बदला लेगा। बने रहिए वीडियो के अंत तक, इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे। वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपको बता दें, इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ अपराध और अपराधियों के प्रति लोगों को जागरूक करना है, ना कि किसी भी तरह के अपराध को बढ़ावा या समर्थन देना। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, DurlabhKashyap की दो हज़ार बीस में एक गैंगवॉर में हत्या हुई थी और तब से लेकर आज तक DurlabhKashyap की बदले की बात भी लगातार सोशल मीडिया पर देखी जाती है। लेकिन जब से DurlabhKashyap गैंग के कुणाल बिलोडिया और फिर डोरेमोन पर पुलिसिया कार्रवाई हुई है, तब से ये मामला शांत हो चुका था। लेकिन अब एक बार फिर से केकेसी मंडली को लेकर DurlabhKashyap गैंग के बदमाश सोशल मीडिया पर फिर से सक्रिय होते दिखाई दे रहे हैं। इस बार जिस बदमाश ने केकेसी मंडली से बदले की बात कही है, उसका नाम है मोहित लोट। मोहित लोट वही है जो DurlabhKashyap के साथ उस रात हैलावाड़ी इलाके में गया था और शहनवाज खान को अब एक बार फिर से देख लेने की धमकी देता हुआ दिखाई दे रहा है। मोहित लोट ने अपने लाइव वीडियो में कहा है कि बदला लेना तो हमारा हक है और शहनवाज से हम बदला लेंगे। और इतना ही नहीं, मोहित लोट ने कहा है कि शहनवाज से तो बदला लेंगे ही और उसके साथ उसकी पूरी गैंग का खात्मा करेंगे। साथ ही मोहित लोट ने सलमान लाला के बारे में बोलते हुए कहा है कि उसके साथ जो कुछ भी हुआ वो बहुत बढ़िया हुआ, पुलिस बहुत अच्छा काम कर रही है और हम भी अच्छा काम करेंगे। मोहित लोट ने इस दौरान अपने आप को गुंडा और बदमाश बताया, लेकिन साथ में ये भी बताया कि हमने आज तक किसी की बहन बेटियों को नहीं छेड़ा, हम तो बस अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। हम ना तो रोड पर चाकू दिखाकर लोगों को लूटते हैं और ना ही दहशत फैलाते हैं, हमें तो बस अपने दुर्लभ भाई का बदला लेना है। मोहित लोट के इस वीडियो के सामने आने के बाद अब एक बार फिर से उज्जैन शहर में दो गैंगों के बीच में गैंगवार की आशंका जताई जा रही है। फिलहाल जो भी हो, जिस तरह से इंदौर पुलिस ने सलमान लाला की अकड़ निकाली है और उज्जैन पुलिस ने कुणाल डोरेमोन को गिरफ्तार करके यह दिखा दिया है कि कानून से बड़ा कुछ भी नहीं होता, उसी तरह से मोहित लोट पर भी अगर सही समय पर कार्रवाई नहीं हुई तो उज्जैन शहर में फिर से किसी बड़ी अनहोनी की आशंका जताई जा रही है। आपको इस पूरे मामले में क्या लगता है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहिए bdf news. जय श्री mahakal.
खबर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन दबाइए bdf news की खबरें सबसे पहले देखने के लिए।